बच्चों, आज हम लोग कक्षा 5 नैतिक शिक्षा पाठ 15 स्वामी विरजानन्द सरस्वती इस पाठ का अध्ययन करेंगे। इस पाठ में हम लोग स्वामी विरजानन्द जी के बारे में जानकारी इकट्ठी करेंगे। चलिए ध्यान से देखिए, स्वामी विरजानन्द जी के बारे में इस पाठ में हम लोग अध्ययन करने जा रहे हैं। स्वामी विरजानन्द सरस्वती एक उच्च कोटि के विरक्त सन्यासी थे। इनका जन्म सन 1771 ईस्वी में पंजाब प्रांत में जालंधर जिले के गंगापुर ग्राम के एक ब्राह्मण परिवार में हुआ था। पंजाब राज्य में वहाँ का एक जिला है जालंधर, उस जालंधर जिले के एक गांव जिसका नाम गंगापुर है, वहीं के एक ब्राह्मण परिवार में हुआ था। इनके पिता का नाम नारायण दत्त था। इनका बचपन का नाम बृजलाल था, ऐसा करतारपुर की एक बुढ़िया ने बताया। दरअसल इनके बचपन के नाम के प्रति हम लोग श्योर नहीं थे। उन्हीं के गांव के क्षेत्र की तरफ की एक बूढ़ी औरत ने इनका नाम बृजलाल बताया था। पांच वर्ष की आयु में इन्हें शीतला, जिसे हम चेचक रोग के नाम से जानते हैं, ये बीमार हो गए और उस बीमारी के कारण उनकी आंखें भी, यानी आंखों की रोशनी खत्म हो गई। नेत्रहीन होने पर भी, मतलब उनकी आंख की रोशनी चली गई, इसके बाद भी इनकी बुद्धि बड़ी तीव्र थी, बहुत ही तेज थे पढ़ने लिखने में। एक दो बार सुने हुए मंत्रों को वो वे ज्यों का त्यों दोहरा देते थे। आठ वर्ष की आयु में इनके यज्ञोपवीत तथा वेद आरंभ संस्कार कराए गए, आठ वर्ष की उम्र में। ठीक। नेत्रहीन बालक का सबसे बड़ा सहारा माता पिता होते हैं। आप ही सोचिए, अगर किसी की आंख में रोशनी ही न रहे, वह देख ही ना पाए, तो उसकी ज़िंदगी कितनी कठिन होती है। और ऐसे में माता पिता सबसे बड़े सहारा होते हैं, तो उनके भी सबसे बड़े सहारा उनके माता पिता ही थे। लेकिन भगवान ने विरजानन्द का यह सहारा भी छीन लिया। माता पिता की मृत्यु से कोमल चित्त बालक को जो कष्ट उठाना पड़ा होगा, कोमल चित्त बालक यानी आप समझ सकते हैं कि कोई भी बालक है जो जिसके माता पिता की अचानक मृत्यु हो जाए तो उसे कितना कष्ट उठाना पड़ेगा, इसकी कल्पना सहज ही की जा सकती है।
एक सहारा बड़ा भाई शेष था, परंतु उसे बृजलाल ने स्वयं त्याग दिया। भाई भाभी के तिरस्कारपूर्ण व्यवहार से तंग आकर बारह वर्ष का नेत्रहीन बालक घर से निकल पड़ा। बृजलाल का बड़ा भाई था, उसकी भाभी थी, लेकिन जितनी सेवा माँ बाप कर सकते हैं उतनी सेवा भाई और भाभी नहीं कर पा रहे थे और बहुत ही तिरस्कारपूर्ण व्यवहार कर रहे थे, मतलब उनका आदर सत्कार नहीं, यानी सम्मान नहीं देते थे। उन दिनों यातायात की सुविधा आज जैसी नहीं थी, कहीं जाने आने की सुविधा आज के जैसी नहीं थी। फिर भी यह साहसी बालक अपने मार्ग पर बढ़ता चला गया। मार्ग में नाना कष्टों को सहता हुआ, नाना यानी तरह तरह के कष्टों को सहता हुआ तीन वर्ष में ऋषिकेश जा पहुंचा। उस समय ऋषिकेश जैसा आज जैसा रमणीक स्थान न था। आज अगर हम ऋषिकेश जाएं तो बहुत ही सुंदर स्थान हो गया है, लेकिन उस समय तो बस जंगल ही जंगल था। यह योगियों का योग स्थान मात्र था। वहाँ न कोई अन्न क्षेत्र था, न धर्मशाला थी। वहाँ पे न खेती होती थी और न ही किसी तरह का धर्मशाला था। केवल चारों ओर झाड़ियाँ ही थीं, जिनमें पूर्ण पर्ण कुटिया बनाकर तपस्वी महात्मा तप करते थे। खाने पीने का साधन जंगली बेर आदि थे, फल फूल यही सब। यहाँ पहुंचने का कारण था बालक के मन का संकल्प। वो वहां क्यों गए थे बृजलाल? क्योंकि उनके मन में एक संकल्प था जो उसे संसार से बैरागी बनाकर योग साधना में लगने की प्रेरणा दे रहा था। समाज का जो तिरस्कारपूर्ण व्यवहार था उसके कारण वह संसार से विरक्त होते जा रहे थे और उनके मन में योग साधना के प्रति लगन बढ़ती जा रही थी। यहाँ पर चारों ओर बृजलाल के तप की धूम मच गई। सभी तपस्वी उनके तप की बहुत प्रशंसा करते थे। उनकी बुद्धि तो पहले ही तीव्र थी तो पहले ही तीव्र थी। यहाँ गायत्री की साधना ने उसे और भी तीव्र कर दिया। लोग उन्हें प्रज्ञा चक्षु कहने लगे।
सहसा एक रात स्वप्न में उन्होंने सुना, ब्रिजलाल, तुमने यहाँ जो कुछ प्राप्त करना था कर लिया, अब तुम यहाँ से प्रस्थान करो। एक दिन उनको सपना आया और ऐसा मैसेज सपने में मिला। वे ऋषिकेश से चलकर हरिद्वार कनखल आ गए। यहाँ आकर उन्होंने दंडी स्वामी पूर्णानंद सरस्वती से दीक्षा ली और उनसे पढ़ने लगे। उनका नाम बृजलाल के स्थान पर विरजानन्द रखा गया। पढ़ने के साथ साथ विरजानन्द जी पढ़ाने का कार्य भी निरंतर करते रहे, जिससे भोजन आदि का निर्वाह आसानी से चलता रहा। भाई जीने के लिए कुछ इनकम जरूरी है ना, तो पढ़ने के साथ साथ पढ़ाने का भी काम करते थे और उसी से जो पैसे मिलते थे उससे उनका भोजन वगैरह की व्यवस्था होती थी। वे भिक्षा मांगने को बुरा समझते थे। कनखल से चलकर विरजानन्द बनारस पहुंचे। वहां पे वे पंडित विद्याधर के शिष्य बने। बनारस आकर विद्याधर जी के शिष्य बने और नियमित रूप से अध्ययन करने लगे। यहाँ पर वे व्याकरण के साथ साथ वेदांत आदि दर्शनों का अध्ययन भी करने लगे। काशी से वे गया होते हुए कलकत्ता पहुंचे। आगे चलकर गंगा तीर पर बने सभी तीर्थों की यात्रा करते हुए एटा जिले के सोरो एटा जिले के सोरो नगर में उन्होंने आसन जमाया। कुशाग्र बुद्धि होने के साथ साथ उनकी अध्यापन शैली ऐसी रुचिकर थी कि शीघ्र ही विद्यार्थी वर्ग पर उनका उनकी धाक जम गई। इतना अच्छा पढ़ाते थे कि जो भी स्टूडेंट उनसे पढ़ लेते थे वो उनके भक्त बन जाते थे। सारी चीज़ें बच्चों को समझ में आ जाती थी। इसके अतिरिक्त विरजानन्द छात्रों से बच्चों की तरह प्रेम करते थे, उनका सुख दुख अपना समझते थे। यही दंडी विरजानन्द जी की भेंट यहीं पर जो सोरो स्थान है जहाँ पर ये अब रहने लगे थे, वहीं पर इनकी भेंट अलवर के राजा से हुई। वे उनकी बुद्धता विद्वता से इतने प्रभावित हुए कि बहुत अनुनय विनय कर तथा प्रतिदिन उनसे पढ़ने की प्रतिज्ञा कर उन्हें अपने साथ लेवा ले गए। जो अलवर के राजा थे इनका बहुत नाम सुने और जब इनसे थोड़ा अध्ययन किए तो बहुत प्रभावित हुए और उनसे बहुत प्रार्थना किए कि आप हमारे साथ चलिए, अब हमको आप पढ़ाइएगा, हम आपसे रोज पढ़ेंगे। राजा नियम पूर्वक विरजानन्द जी से पढ़ने लगे।
एक दिन राजा राग रंग में पढ़ने की बात भूल गए। राग रंग मतलब भाई राजा आदमी थे ही, तो कोई पार्टी रही होगी और उस दिन वो पढ़ाई की बात भूल गए। विरजानन्द ने उसी दिन अलवर छोड़ दिया और पुनः सोरो लौट आए। यहीं इनका एक शिष्य रामदास श्रद्धापूर्वक इनकी सेवा करने लगा। कुछ दिन पीछे वे मुरसान और फिर भरतपुर होते हुए मथुरा में आ विराजे। स्थायी रूप से यहीं इनकी पाठशाला स्थापित हुई और वे जीवन के अंत तक यहाँ रहकर विद्यादान में लगे रहे मथुरा में। यहीं स्वामी दयानंद जैसे अनोखे वैरागी सुधारक की इनसे भेंट हुई। इस गुरु को पाकर दयानंद के मन की चीरकाल की अभिलाषा भी पूरी हो गई। आप सबको पता होगा कि जो दयानंद जी थे वो सच्चे शिव की तलाश में निकले थे और सच्चे की शिव की तलाश में निकलते खोजते खोजते इनकी मुलाकात स्वामी विरजानन्द जी से हुई, जो कि एक गुरु की भूमिका में उनसे मिले। और आपको पता है कि ईश्वर की प्राप्ति बिना गुरु के नहीं हो सकती। मथुरा में उस समय कोई पचास साठ नाना विषयों के विद्वान रहा करते थे। वहाँ पर मथुरा में जहाँ ये रहने लगे वहाँ पे कई और विद्वान थे अलग-अलग विषयों के, और हजारों छात्र विविध शास्त्रों का अध्ययन कर रहे थे। मथुरा का दर्जा काशी से कम नहीं था। काशी यानी हमारा बनारस जैसे है, उसी तरह मथुरा का भी महत्व था। शास्त्रार्थ को ही उस समय विद्वता की कसौटी समझा जाता था। शास्त्रार्थ मतलब एक मीटिंग होती थी जिसमें विद्वान विद्वान लोग मिलकर एक दूसरे से क्वेश्चन पूछते थे और उत्तर देते थे। तो जो सारे प्रश्नों का उत्तर दे देता था वो बुद्धिमान माना जाता था। तो दंडी विरजानन्द जी के शास्त्रार्थों की भी काफ़ी धूम मची हुई थी। उनकी विद्वता की सब पर धाक थी और इसलिए कुछ लोग उनके पांडित्य से ईर्ष्या भी करते थे। कुछ लोगों को ये बात बहुत खराब लगती थी। सेठ रामकृष्ण के मन में अपने गुरु रंगचारी के गुरु कृष्ण शास्त्री की झूठी प्रतिष्ठा स्थापित करने की लालसा थी। वहाँ एक सेठ थे रामकृष्ण, उनके जो गुरु थे कृष्ण शास्त्री, उनको वो बहुत मानते थे। उनको लगता था कि मेरे गुरु सबसे विद्वान हैं और वो वो साबित करना चाहते थे।
उन्होंने दंडी जी को नीचा दिखाने की पूर्ण प्रयत्न किया। विरजानन्द जी को नीचा दिखाने का पूरा कोशिश किया। शास्त्रार्थ के नाम पर रुपया रखवा लिया और बिना शास्त्रार्थ कराए कृष्ण शास्त्री को विजयी घोषित कर दिया। अपने गुरु को बिना शास्त्रार्थ कराए ही सबसे उच्च कोटि का गुरु घोषित कर दिया। लोभी पंडित सभी तरह के अनर्थ करने को तैयार रहते थे। इससे स्वामी विरजानन्द जी के मन पर हर समय सच्चे वैदिक धर्म के प्रचार का विचार उठता रहता था। प्रतिदिन पढ़ने के लिए आने वाले छात्रों में से उन्होंने कोई भी इन्हें इस प्रकार का दिखाई न देता था। उन्होंने जयपुर के राजा राम सिंह को एक सार्वभौम सभा करने का सलाह दिया। जयपुर के राजा को राजा साहब भी मान गए, पर स्वार्थी पंडितों के कारण वह सभा न हो सकी। सब पंडित एक हो गए और वो लोग विरोध करने लगे उस समय के कि नहीं नहीं, कोई सभा नहीं होगी। विरजानन्द जी के हृदय में निरंतर एक ज्वाला सी धधक धधकती रहती थी। वृद्धावस्था और नेत्रहीनता के कारण वे स्वयं लाचार थे। भाई वृद्ध भी हो रहे थे, आंखें भी नहीं थी, तो कैसे इतना बड़ा आयोजन करें। उसी समय दयानंद जी इनके पास आए। दयानंद को पाकर विरजानन्द जी कहा, अंधे को आज लाठी मिल गई। उन्हें अपने मन की अभिलाषा पूर्ण होती दिखाई दी। जैसे कोई टीचर हैं और कई स्टूडेंट उनसे पढ़ते हैं, तो उसी में से कोई कोई स्टूडेंट इतने समझदार होते हैं, इतने ब्रिलियंट होते हैं कि टीचर को लगता है कि हाँ, यही वो स्टूडेंट है मेरा जो मेरे नाम को आगे तक ले जाएगा, मेरा नाम रोशन करेगा, मुझे अमर बना देगा। उन्हें अपने मन की अभिलाषा पूर्ण होती दिखाई दी। तीन वर्ष के अध्ययन के उपरांत तीन साल तक स्वामी दयानंद इनसे शिक्षा लिए और तीन साल बाद जब स्वामी दयानंद विदा लेने गए तो विरजानन्द ने गुरु दक्षिणा के रूप में उनसे आर्य धर्म के प्रचार में अपना सर्वस्व अर्पित करने की प्रतिज्ञा कराई। दयानंद जी विरजानन्द जी के पास उनकी प्रिय वस्तु एक सेर लौंग लेकर गए, लेकिन विरजानन्द जी ने दयानंद जी को कहा कि आप वादा कीजिए मुझसे कि आप आर्य धर्म के प्रचार में अपना पूरा जीवन लगाएंगे। विरजानन्द भारत की स्वाधीनता के लिए प्रयत्नशील थे। स्वाधीनता के प्रथम संग्राम में उनके योगदान के प्रमाण उपलब्ध हुए हैं। दिल्ली के बादशाह बहादुर शाह ने मथुरा के पास जंगल में स्वतंत्रता के नायकों की एक बैठक बुलाई थी।
उस बैठक की अध्यक्षता के लिए इसी नेत्रहीन सन्यासी को पालकी में बिठा कर लाया गया था। दिल्ली के जो बादशाह हैं बहादुर शाह, उन्होंने मथुरा के पास के जंगल में जो भी स्वतंत्रता के योद्धा थे उन सबको बुलाकर एक बैठक बनाए, बैठाई और उस बैठक की अध्यक्षता और कोई नहीं स्वयं स्वामी विरजानन्द जी ने किया। तो आप समझ सकते हैं कि वो कितने ज्ञानी रहे होंगे। फिर स्वामी विरजानन्द पुरातन ऋषियों के भक्त थे। वे ऋषि ग्रंथ पढ़ाते समय उनके अपमान के भय से उच्चासन पर नहीं बैठते थे, मूल से पढ़ाकर समझाते थे। यानी वो जिस ऋषि ग्रंथ से पढ़ाते थे उसका बहुत सम्मान करते थे और उस ऋषि ग्रंथ के बराबर में नहीं बैठते थे, उससे नीचे ही बैठते थे। स्वर की मधुरता और उच्चारण की स्पष्टता से थोड़ी संस्कृत जानने वाला भी उनकी बात समझ लेता था। विद्यार्थियों के आचार विचार पर वे बहुत ध्यान देते थे। सभी छात्र एक सी योग्यता वाले नहीं होते, इसी से वे सबको अलग अलग पढ़ाते थे। पढ़ाते समय पाठ्य पुस्तक के अतिरिक्त देश की दशा, धर्महीन स्थिति, उसके कारण और उपाय भी साथ साथ बताते जाते थे। और ऐसा करते समय विद्यार्थी से यही कहते, इस समय जिस अग्नि को धूम्र रूप में तुम्हारे हृदयों में प्रविष्ट कर रहा हूँ, वह समय पाकर ज्वाला बनकर भारत भूमि से अधर्म का नाश कर देगी। मजाक मजाक में अपने शिष्यों से वह कहते थे कि बच्चों, यह जो मैं ज्ञान तुम्हें दे रहा हूँ, यह ज्ञान बिल्कुल उस ज्वाला की एक छोटी सी अग्नि के रूप में तुम्हारे हृदय में भर रहा हूँ और मुझे ये पता है कि जब सही समय आएगा तो यह ज्वाला जो अग्नि है ज्वाला में बदल जाएगी और तुम सब भारत भूमि से अधर्म का नाश कर दोगे। उनका रहन सहन बहुत सादा था। खाने में वे कभी केवल अन्न, कभी केवल दूध, कभी फलाहार लेते थे। नेत्रहीन होने पर भी वे अपनी दिनचर्या बिना किसी की सहायता के सुगमता पूर्वक पूरी कर लेते थे। वीणा बजाने में वे वे अति निपुण थे। इस प्रकार निरंतर आर्य ग्रंथों का प्रचार कर और अपने अधूरे काम का भार अपने सुयोग्य शिष्य ऋषि दयानंद पर छोड़कर वे नब्बे वर्ष की अवस्था में आश्विन बदी तेरह संवत 1925 सोमवार को इस धराधाम से दिवंगत हुए।
तो उन्होंने हमारे समाज को आगे लाने के लिए बहुत से काम किए और एक ऐसा शिष्य दिया उन्होंने स्वामी दयानंद जी के रूप में, जिन्होंने भारत का भविष्य ही बना दिया। यह कुछ प्रश्न है इस पाठ के, आप लोग इन प्रश्नों का उत्तर कमेंट बॉक्स में दीजिए। अगर पाठ समझ में आ गया है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और ताकि आपको नए नए वीडियोज मिलते रहें। Thank you for watching video.